Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आप एक किसान हैं और आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ लेते हैं और आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की पंद्रहवीं किस्त आने का इंतज़ार कर रहे हैं तो आपको यह तीन काम ज़रूर कर लेने चाहिए, नहीं तो आपको आने वाली पंद्रहवीं किस्त नहीं मिलेगी। जी हाँ, किसान सम्मान निधि का नया अपडेट जारी हो चुका है। अगर आप किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेते हैं और आप किसान सम्मान निधि योजना से दो हज़ार रुपये लेते हैं तो आपको पंद्रहवीं किस्त आने से पहले यह तीन काम ज़रूर कर लेने चाहिए। और कौन-कौन से तीन काम हैं हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं कि आपको तीन काम कौन से करने हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के माध्यम से सभी छोटे और सीमांत किसानों को हर वर्ष तीन समान किस्तों में छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। यह तो आप जानती हैं। किसानों के खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की जो चौदहवीं किस्त है वह सत्ताईस जुलाई को भेजी जा चुकी है। किसानों को अब पंद्रहवीं किस्त आने का इंतज़ार है। जो चौदहवीं किस्त दी गई थी वह किसान भाइयों को सत्ताईस जुलाई को दी गई थी और अब पंद्रहवीं किस्त आने का इंतज़ार किसान कर रहे हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की पंद्रहवीं किस्त के लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं, यानी कि जो नए किसान हैं वह प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में आवेदन कर सकते हैं क्योंकि आवेदन शुरू हो चुके हैं। अगर आप किसान और pm kisan yojana का लाभ लेना चाहते हैं तो कॉमन सर्विस सेंटर के ज़रिए आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर में जाकर के अपना आवेदन कर सकते हैं। और इसमें आपको तीन काम कौन से करने हैं वह भी जान लीजिए। आपको अपने ज़मीन के दस्तावेज़ अपलोड करने होंगे, अपने आधार को एक्टिव खाते से लिंक कराना होगा। देखिए, जो पुराने लाभार्थी हैं उन्हें अपनी ज़मीन के दस्तावेज़ और अपने आधार को अपने बैंक खाते से एक्टिव कराना होगा और केवाईसी को भी पूरा करना होगा। अभी भी आप केवाईसी करा सकते हैं। तो यह तीन काम तो आप ज़रूर करा लीजिए अगर आपको भी पंद्रहवीं किस्त का लाभ लेना है। अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की अगली किस्त पाना चाहते हैं तो केवाईसी की प्रक्रिया को आपको ज़रूर पूरा करना होगा, वह ज़रूरी है। अगर आपने अभी तक केवाईसी नहीं कराई है तो जल्द ही करा लें। किसान अपने पास के नज़दीकी सीएससी सेंटर में जाकर या किसान पोर्टल pmkisan.gov पर जाकर के ई केवाईसी करा सकते हैं। ऐसा नहीं करने की स्थिति में आपको अगली किस्त से वंचित रहना पड़ सकता है। तो जो पुराने लाभार्थी हैं वह किसान सम्मान निधि की केवाईसी ज़रूर करा लें। और जो हमने आपको तीन कार्य बताए हैं, एक तो आपको अपने ज़मीन के दस्तावेज़ अपलोड करने होंगे, एक आपको अपना आधार कार्ड एक्टिव बैंक खाते से लिंक कराना होगा, यानी कि जो आपका एक्टिव बैंक खाता है और केवाईसी आपको ज़रूर करानी होगी। और जो नए किसान हैं उन्हें अभी तक किसान सम्मान निधि का लाभ नहीं मिला है, वह नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर के अपना आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन के लिए आपके पास आपका Aadhaar card, mobile number, bank passbook और आपके ज़मीन के दस्तावेज़ होने ज़रूरी हैं। आप इसके ज़रिए इसमें आवेदन कर सकते हैं और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ ले सकते हैं अगर आप पात्र हैं। तो साथियों, यही थी किसान सम्मान निधि योजना से जुड़ी हुई जानकारी। अगर आपको भी पंद्रहवीं किस्त का लाभ लेना है तो आपको यह तीन कार्य जरूर करने होंगे। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।